अस्सलामुअलैकुम and welcome to my channel. आज की जो recipe हम बनाने जा रहे हैं वो है एक स्वीट डिश की, बहुत ही ज़बरदस्त मीठा बनने वाला है। बच्चे हों या बड़े, बड़े हों या फिर बुज़ुर्ग, सबको बहुत पसंद होता है। तो let's start. हम बना रहे हैं labesheri। Labesheri के लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए हमें, इसके लिए मैंने लिया है colorfull pasta का एक पैकेट, जो कि मैं इसमें हाफ़ यूज़ करूँगी। नट्स आप हस्ब ज़रूरत ले लें, कम ज़्यादा, it's up to you. मैंने इसमें यूज़ की है रेड कलर की jelly और ग्रीन कलर की, आपको जो भी कलर पसंद हो you can use. मैंने इन्हें पहले से तैयार करके रख लिया है। दो कप शामिल करूँगी मैं इसमें चीनी। दो लीटर मैंने यूज़ किए हैं ऑलपर के पैकेट्स फुल क्रीम मिल्क, और कॉकटेल का एक टिन लूँगी मिक्स फ्रूट का। दो पैकेट यूज़ किए हैं मैंने इसमें fresh cream के, मैंने ऑलपर्स की क्रीम ले ली थी, आपको जो भी अवेलेबल हो। मैंने इसमें यूज़ किए हैं seven tablespoon custard flavour vanilla के, जो कि मैंने दूध में पहले से डिज़ोल्व कर लिया है। हाफ़ कप दूध लिया था मैंने और उसे मैंने इस पाउडर से डिज़ोल्व कर लिया है। और अब मैं ऑन करूँगी एक मीडियम फ्लेम और उसके ऊपर रखूँगी एक पतीली या कढ़ाई, व्हाटएवर you have. उसमें शामिल करूँगी ये दो लीटर दूध। मीडियम फ्लेम ऑन है हमारा। और अब मैं जो है दूध को इसमें पकाऊंगी। जब इसमें बॉयल आने लगा तो मैंने इसमें शामिल कर दी दो कप चीनी। दो कप चीनी इसमें बिल्कुल मेरे टेस्ट के लिहाज से परफेक्ट थी, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। मज़ीद मैं इसे फाइव मिनट्स तक पकाऊंगी ताकि अच्छे से पक जाए। और दूध जब हमारा तैयार हो चुका, अच्छे से बॉयल आने लग गए, इसमें ये पक चुका, तो मैंने इसमें शामिल कर दिया डिज़ोल्व्ड custard, यानी जो फ्लेवर मैंने वनीला का डिज़ोल्व कर लिया था दूध में, मैंने इसमें वो शामिल कर दिया। और मैं अब मुसलसल इसमें स्पैचुला चलाती रहूँगी ताकि वो जो है इसमें चिपके ना पैन में। तो जनाब आप देख सकते हैं कि इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी गाढ़ी होती जा रही है और फ्लेम को मैंने लो किया है। और अब इसमें शामिल किया है मैंने fresh cream. और fresh cream शामिल करते हुए आप स्पैचुला चलाते रहिएगा ताकि इसमें क्रीम के कहीं पे भी कोई लम्स ना बने और अच्छे से ये इसके अंदर डिज़ोल्व हो जाए। आप देख सकते हैं क्रीम बहुत अच्छे से मिक्सअप हो चुकी है, कहीं पे भी आपको इसका कोई लम्स नज़र नहीं आ रहा होगा। और फ्लेम जो है इसका मैंने मीडियम कर दिया है।
मज़ीद इसे मैं पकाऊंगी और इसमें आप याद रखिएगा कि मीठा आपका टेस्टी तभी बनेगा जब ये बहुत अच्छे से पकेगा। आप देख सकते हैं कि ये अच्छे से पक रहा है और अब ये इसकी कंसिस्टेंसी जब थोड़ी सी गाढ़ी हो गई तो मैंने इसमें शामिल की बॉइल्ड pasta. इसे मैंने पहले से बॉइल्ड कर लिया था, हाफ कप ले लिया था मैंने उस पैकेट में से। और आप देख सकते हैं कि मैंने जब इसमें pasta शामिल किया तो तब भी स्पैचुला चलाया कि कहीं कहीं pasta जमा ना रह जाए, क्योंकि ये सवैयाँ आपस में जुड़ जाती हैं, इनमें स्टार्च होता है। तो आपने चमचा चलाते रहना है, अच्छे से मिक्सअप करते रहना है इसको। तो तैयार हो चुका था, मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया और पैन को मैंने चूल्हे से उतार लिया है और रूम टेम्परेचर पे ठंडा किया था। फिर इसमें शामिल की मैंने जेलीज़ कटिंग करके। गरम गरम जब हो तो आप उसमें ना शामिल कीजिएगा, रूम टेम्परेचर पे ठंडा होना चाहिए। तो हमारी labesheri तैयार हो चुकी है। अब मैं इसमें नट्स डाल रही हूँ, मिक्स फ्रूट, ये सब चीज़ें डालकर मैंने इसे अच्छे से मिक्सअप किया है। और अब मैं इसे डिश आउट करूँगी और फिर बाकी की तमाम चीज़ें मैं इस पे गार्निश करूँगी। आप बनाइएगा इसको, बहुत झटपट तैयार होता है, बहुत अच्छा बनता है, बहुत टेस्टी बना था। आप इसे फ्रिज में रख दीजिएगा, रेफ्रिजरेट कीजिएगा ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए और फिर आपको बहुत ही डिलीशियस लगेगा, बहुत टेस्टी बनता है। कोई भी ओकेज़न हो, पार्टी हो, आप ज़रूर बनाइए। फैमिली फ्रेंड्स की कीजिए पार्टी, सबको बना के खिलाइए। झटपट तैयार हो जाता है ये dessert. आप ज़रूर बनाइए। मेरी recipe को Share कीजिए, Like कीजिए, मेरा चैनल Subscribe करना मत भूलिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।